हेई फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चानल आज हम एक्स्प्रेंग करने वाले हैं ऑक्सीजन दस सीरीज के एपिसोड 9 का पार्ट 2 तो चलिए फ्रेंड आज के स्टोई को हम बिना देर के शूर करते हैं एपिसोड के स्टार्ट में हम देखते हैं कि काओ फू गुई और सोलो सभी दिनर करने के लिए बैटे होते हैं फ्रेंड्स काओ को सारे डिसस के नाम पता होते हैं वो सारे डिसस के नाम देते हुए फू को खाने के लिए देता है इस पर फू से कहता है कि तुम भले ही इन डिसस को बना नहीं सकते लेकिन तुम्हें इन सब के नाम पता है काओ कहता है क्योंकि मुझे खाना पसंद है इसलिए मुझे इनके नाम याद है सोलो और कुई भी एक दूसरे को डिसे सर्फ करते हैं काव फू से पूछता है कि मैंने जो तुम्हें खाने के लिए दिया है क्या उन डिसे के टेस्ट अच्छे हैं फू हां कहता है काव कहता है कि जब से हम मिले हैं तुम्हें हमेशा अच्छी चीज़े मिल रही है है ना काव खुश होकर अपना सिर्फ फू के कंदे पर रख देता है तभी फू के फोन पर फार्म का कॉल आने लगता है फू काव के क्वेशन का कोई अंसर नहीं करता है वो दोड़कर अपने भाई फार्म से बात करने चला जाता है काव को काव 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 बुरा लगता है वो अदाश हो जाता है नेक सिन में हम देखते हैं कि बाहर फू अपने भाई से बात कर रहा होता है वो उससे कहता है कि तुम अपनी मेडिसीन ले लेना उसके बाद सो जाना हम कल बात करते हैं तब ही काओ गिटार लिये आता है और वो फू के पास जाकर बैठ जाता है काओ फू से कहता है कि मैं तुम्हारी कोई जासूसी नहीं कर रहा था मैं यहां बस अपना गिटार प्लेग करने आया हूँ यहां पर काओ फू से पूछता है कि क्या तुम्हें लगता है कि मैं कुछ जादे ही नोजी हूँ फू कहता है कि तुम ऐसा क्यों पूछ रहे हो इस पर काव खुश हो जाता है और उससे कहता है कि मैं तुम से पूछ रहा था कि जब से हम मिले हैं तुम्हारे साथ अच्छी चीज़े हो रही है ना वो कहता है कि हाँ तुम हमेशा में लिए साथ चीज़े अच्छी ही करते हो और वो स्माइल करने लगता है, ये देखकर काओ कहता है कि तुम्हें स्माइल कर रहे हो, मैं देखना चाहता हूँ, प्लीज मेरी आखे मत बंद करना, लेकिन फूस का हांक बंद कर देता है, फ्रेंड्स सोलो और कोई दूर बैठे वहीं पर ये सब देख रहे होते हैं, सोलो क काओ को टीस करते हुए कहता है कि गिटार प्लीज मेरी आखे मत बंद करना, इसके बाद वो काओ से कहता है कि तुम जो सौंग आ रहे हो, वो काफी आउटडेटिड है, काओ कहता है कि तुम दोनों का क्या है, सोलो कोई का हांथ पकड़ता है, और वो उसके बाद वहां से च कि आप यहां पर हैं, मैं आपको बतानी वाला था कि यह क्या कर रहा था, तब ही मून सोलो को बाइट कर लेता है, और उसका हाँ चुड़ा कर वहां से भाग जाता है, और वो उसे कहती है कि मून आजकल अपने मॉम को बहुत मिश करता है, इसलिए उसे संभालना थोड़ा स मुझे करता है, इसलिए पर गूई कहता है, मून ने पहले मुझे बताया था कि उसकी मौम हमेशा उसके लिए लेटर सेंट करती है, मैं जाना चाहता हूं कि ऐसा कब से होता है, इसलिए अपनी मौम को बच्पन में ही खो दिया था, यह सुनका गूई उन से पूछता है कि फिर वो लेटर उसे कौन लिखता था, आंटी जट उसे बताती है कि बिग ममा ही मून को खुश करने के लिए वो सारे लेटर लिखा करती थी, से इन सिफ्ट होता है और हम देखते है कि कोई उन सारे लेटर को ढूंड रहा होता है, जो बिग ममा ने मून को लिखी होते है, तो क्या हमें मून को सच बता देना चाहिए, कोई कहता है कि मुझे लगता है इसके लिए मून अभी बहुत छोटा है, इसके बाद हम देखते है कि कोई वहाँ पर बाकी सारे डॉकुमेंट्स को देखने लगता है, तब ही उसे अपने बच्पन में की कोई ड्राइंग्स मि देखते हैं, गुई उससे बताता है कि विए बिग ममा ने कहाता कि हमें अपने ड्रेम्स को ड्राइब करना है, मेरा ड्रिम था कि मैं बड़े होकर बहुत अमीर बनूँ और बिग ममा का और इस अर्फनिस में रह रह रहे हैं, सभी लोगों का ध्यान लगता है, जिसमें मू प्रातना करने के लिए गया होते हैं, ड्र पिच खिम से कहता है कि यहां पर बड़े लोग आते हैं, ना कि हमारे जैसे यंग एज की लोग, इसलिए चलो मूवी देखने चलते हैं, क्योंकि अभी भी बहुत देर नहीं हुई है, खिम कहती है कि क्यों मंदिर आने में क्या ब कैसे हैं, खिम बताती है कि उसने खिम को इन्वाइट किया है, फ्रेंड्स थाइलेंड में जब लोग मंदिर में जाते हैं, तो वो अपना फ्यूचर चेक करने के लिए वहां पर एक बॉक्स में रखी हुई बहुत सारी नंबर लगे, इस्टिक को शेक करते हैं, और जो नं निकालता है, कि म अपना रिजल्ट लेकर जब आपाश आती है तो कहता है, मुझे ट्रफ नंबर मिला था जिसके रिजल्ट में लिखए है कि मुझे मेरा सच्छा प्यार किसी ही क्लोज परसन से ही मिलेगा, इसके बात कि हम कहते हैं, कि मुझे यह क्यों मिला, मुझे तो बहुत खुश हो जाता है और फ्रेंड्स हमें यह तो पहले से ही पता है कि डॉक्टर पेच को लाइक करते हैं तब ही खेम वहां आता है और बताता है कि उसे भी 24 नंबर की स्टिक मिली है खेम उससे पूछती है कि तुम कब से प्यार में पढ़के खेम मुझे उस परशन की फ कब से लग जाते हैं थोड़ी देर बाद जब सबकि ट्राइंग कमपलीट हो जाती है तो साहे बच्स है कि उसने खुद को और प्रिंसिपल को ड्रॉख किया है इस पर गुष से पुछता है कि तुमने अपनी मौम को क्यों नहीं ड्रॉख किया है सीन सिफ्ट होता है और हम काओ और फू को देखते हैं जो जंगल के रास्ते से वाटरफॉल को घूमने जा रहे होते हैं फू काओ स गाफी लोज जाने की वज़ख से उसे देखते ही रह जाता है इस पर फू से पूछता है कि तुम मुझे घुर कर क्यो देख़रे हो इस पर काओ कहते है कि तुम मेरी इतनी क्लोज क्यों है अगर तूमने मुझे दुड्प किया न King का इस फूमने मुझे जर्ष को बदा कि यह 100 में से है 10 में से 6 यह सुनकर खुश हो जाता है थोड़ी दूर आगे जाने के बाद फू चारों तरफ गूंगर देखने लगता है का उसे पूछ ते कहता है कि यहां जैसे हम इस जगर से दुबारा गुजर रहे हैं फू कहता है कि मुझे रास्ता नहीं पता क्यूंकि म तो वाटरफॉल पर पहले जा चुके होगे इसलिए तुम बताओ कि कैसे जाना है काव कहता है कि वो भी नहीं जानता उसने बस आउंटी जट से सुना होता है कि जंगल में वाटरफॉल के पास सिगनल होता है इसलिए काव ने गूमने के लिए यह जगर डिसाइड की होती ह इसके बाद काउ और फू वापस जाने लगते हैं काफी तेर तक चलने के बाद काउ ठगया होता है इसलिए वो फू को रिस्ट करने के लिए कहते हैं फू कहते है कि आज रात को मुझे फॉर्म को कॉल करना है काउ कहते है कि आप फॉर्म किसी ट्रॉबल में है इसो फूष से हा कहता है काउः को जो पता चलता है कि फारम किसी टर्ल में है तब फूः को जब पता Beautiful में है तब फूः को जब पता है कि चलो हम Water Fall पर ही चलते है क्योंकि वापस जाने में भी उनको बहुत रात हो जाती फू कहता है कि मुझे वाटर का साउंड सुनाई दे रहा है लगता है वाटरफॉल कहीं आसपास ही है इसके बाद वो दोनों जाते है और फाइनली उन्हें वाटरफॉल मिली जाता है काउ कहता है कि देखो यहाँ पर फोन का सिगनल भी है अब तुम अपने भाई को कॉल कर सकते हो फू काउ को थैंक्स बोलता है और उसे बताता है कि फाम उसे खुदी कॉल कर लेगा काउ फू से पूछता है कि आज रात तो हम वापस जानी पाएंगे तो क्या तुम इस जंगल में सो पाओगे फू इतना सुनते ही चालों तरफ दिखने लगता है इसके बाद वो काउ से कहता है कि अगर तुम यहां सोई तो तुम्हें मच्छरी खा जाएंगे फू के इतना कहते ही काउ अपने बैक से टेंट निकाल कर दिखाता है और कहता है कि मेरे पास टेंट है डून्ट वरी तुम मुझे जॉइन कर सकते हो टेंट देखकर फू काउ से कहता है कि तुम तो ऐसे त्यारी करके आया हो जैसे तो मैं पता था कि हम खो जाएंगे इस पर काउ उससे कहता है कि मुझे कभी बाहर सुने कामन करें तो मैं ऐसी यूज कर पाऊँ इसके बाद हम देखते हैं कि काव और फू थोड़ी दिर पानी में खेलते हैं उसके बाद वो जाकर एक जगर बैट जाते हैं जहां पर काव अपने बैक से सारा समान निकाल कर फू को दिखाता है कि हमारे पास ब्लैंकेट है खाने के लिए सारा समान होता है और वो साथ में टेप भी लेकर आया होता है इस पर फू से कहता है कि सारी चीज़े ऐसे लेकर आया हो जैसे तो मैं पता था कि हम खो जाएंगे इस पर काउ कुछनी बोलता और वो टेंट लगाने चला जाता है नेक सिन में हम देखते हैं कि रात हो जाती है काउ नूडल्स खा रहा होता है वो फू को भी आफर करते हैं लेकिन फू से मना कर देता है उसे वक्त फू को फार्म का कॉल आने लगता है यह देखकर काउ बाहर जाने लगता है लेकिन फू उसका हाथ पकट कर वहीं रोग देता है इसके बाद वो काउ के सामने ही फार्म से बात करते है यहाँ पर फूस टाइम हमें फार्म को दिखाया जाता है फूफार्म से कहता है कि आसमाई सैकलाजी सेशन थी ना तो तुम उसका रिपोर्ट मुझे दिखा हो फार्म उसे अपना रिपोर्ट दिखा देता है रिपोर्ट में सारी चीजे नॉमल लिखी हjungainen यह देखका फूफ अपने भाई से कहता है कि कहीं ये रिपोर्ट लिखने के लिए तुमने डॉक्टर को फोस तो नहीं किया फ्रेंट्स यहां पर हमें पता चलता है कि फार्म बोल नहीं सकता फूसे मेडिसीन लेकर सो जाने के लिए कहता है और कहता है कि हम कल बात करेंगे आगे हम देखते हैं कि फोन रखने के बाद फू काओ से कहता है कि क्या तुम मेरे भाई फार्म के बारे में नहीं पूछोगे इस पर काओ कहता है कि मैं जानना तो चाता हूँ लेकिन मैं चाहता था कि पहले तुम मुझसे बोलू सचका हूँ तो मैं जानने के लिए बहुत ही कयोरिश हूँ फिर्टस यहाँ पर फू काउ को बताता है यहाँ पर फू काउ को बताता है कि फर्म तुमसे एक साल चोटा होगा हमारे पैरेंट्स के टिवोस होने से पहले हम साथी रहते थे लेकिन जब उनका डिवॉस हो गया तू फाम डदेट के साथ यूगे सिफ़त हो गया और मैं मौम के साथ थायलेंड में ही रह गया लेकिन एक दिन जब से मिस्ट्र ब्रिक के दोरान फाम थायलेंड आया था उस दिन मैं पार्टी के लिए बाहर कुछ समान खरीदने गया था और उसी दिन मॉम फार्म के साथ घर में अकिली थी तब ही कुछ चोर घर में घुसाया थे मॉम फार्म को प्रोटेक्ट कर रही थी और इसी दोरान उन चोरों ने मॉम को चाको से हमला कर दिया और फार्म के सामने ही उनकी रिट हो गई उस दिन के बाद से फार्म ने किसी से बात नहीं की सिर्फ मैं ही उसके क्लोज रहा मौम ने मुझे यहां स्टडी करने के लिए कहा था इसलिए मैं फार्म को अपने साथ लेकर यहां पर रहने लगा लेकिन एक दिन वो सारे डियूमर स्टार्ट होने लगे इस पर काउ उससे पूछता है कि क्या तुम यूनिविसिटी वाले उस डियूमर की बात कर रहे हो वो बताता है कि उस दिन मैं लेट हो रहा था इसलिए फार्म मुझे चेक करने के लिए आया था जब मैंने उसे देखा तो किसी ने उस पर अटेक किया था मैंने उस परसन को बहुत ही बुरी तरीके से मारा और इस तरह से जूनिविसिटी वाला डियूमर स्टार्ट हुआ इस इंसिडेंट की वज़ा से फार्म को वापस डैट के पास यूके जाना पड़ा उस दिन से हमने एक दूसरी को रोज कॉल करने का प्रामिस किया लेकिन एक दिन जब मैं बहुत बीजी था इस वज़ा से मैं फार्म को कॉल नहीं कर पाया उस रात को फार्म ने खुद को हर्ड कर लिया था वो तो अच्छा हुआ कि फार्म को ऐसा करते हुए किसी ने पहले देख लिया और उसे बचा लिया इस पर काउ उससे कहता है कि शायद इसी वज़े तुम आज स्टेश हो गए थे जब हम रास तर भूल गए थे वो काउ को बताता है कि इसी वज़े से मैं फार्म को हमेशा कॉल करता हूँ और जितना जल्दी हो सके मैं उसके साथ सिफ्ट होना चाहता हूँ नेक्स सेमेस्टर मैं अपने सारे क्रेडिट्स को इंगलेन की यूने सिटी में ट्रांसफर कर दूँगा और वहीं पर वर्क करूंगा ये सुनकर काउ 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 काफी उदास हो जाता है काउ फू से कहता है कि एक पर तुमने मुझे कहा था कि अगर मैं फार्म के बारे में जाना चाहता हूँ तो उससे खुद जाकर पूछू तो क्या तुम चाहते हो कि मैं फार्म की कोई हल्प करूँ फू कहता है कि हाँ अगर तुम चाहो तो इस पर काओ हसते हुए कहता है कि मैं उसकी हल्प करूँगा लेकिन अगर तुम चाहो तो फू उसे हाँ कर देता है सीन हॉस्पिटल पर सिफ्ट होता है जहाँ पर हम देखते हैं कि खिम अपने चेक अप के लिए गई होती है जब वो बाहर आती है तो खिम उसे पूछता है कि क्या हुआ क्या तुम वाटरफाल पर जा सकती हो खिम उसे कहती है कि नई मैं नहीं जा सकती इसके बाद वो खुश होते हुए कहती है कि इतने स्टॉंग में कभी नहीं थी हम जा सकते हैं और खुश होकर वो जाने लगते हैं डॉक्टर पेच उसकी ये बाते सुन रहा होता है वो भी बहुत खुश होता है आगे हम देखते हैं कि जब खेम और खेम अपनी घर जा रहे होते हैं तब ही डॉक्टर पेच उनको फॉलो कर रहा होता है अचानक वो उनके सामने जाकर अपनी फोन पर कहने लगते हैं कि क्या किसी ने मेरी सिफ्ट ले ली इसका मतलब येरा डे ओफ रहेगा मतलब मैं फ्री हूँ तब ही वो खेम और खेम की तरफ देखते हुए कि कितनी चोटी सी दुनिया है खेम डॉक्टर पेच से कहते है कि अगर आपका डे ओफ है तो आप हमारी साथ वाटरफॉल ड्रॉइंड कर सकते हो डॉक्टर पेच कहते हैं सच में क्या इस पर खेम कहती है कि हाँ बिलकुल वैसे भी हमारे पास ड्राइबर नहीं है तो तुम हमारे साथ चलोगे तो अच्छा रहेगा इसके बाद वो खेम की तरफ देखकर हसने लगती है सीन और्फनेच पर सिफ्ट होता है जहाँ पर हम देखते है कि गुई साहे बच्चों की की हुई ड्रॉइंग्स को देख रहा होते है तभी वो अच्छानक मून की ड्रॉइंग को ध्यान से देखने लगता है सोलो उससे पूछता है कि तुम क्या देख रहे हो गुई कहता है कि मैं मून की ड्रॉइंग को देख रहा हूँ रूमून कहता है कि मैं प्रिंस्पल से बहुत प्यार करता हूँ और चाहता हूँ कि वो जल्दी से वापस आ जाए सीन प्रेजेंट में सिफ्ट होते है जहां पर गोई कहता है कि अब मुझे पता चला कि बिग ममा क्यों चाहती थी कि हम फॉर्म पर आए तब ही अचानक सोलो के फोन पर कॉल आने लगता है तो लोग इसे बताता है कि जे का कॉल आ रहा है इसके बाद वो फोन लेकर साइट में बात करने के लिए चला जाता है और गोई पास में ही लगे बिग ममा के साथ और फनेस के बच्चों के फोटोस को देखने लगता है और यहीं पर यह एपिसोड खत्म हो जाता है आई होप आपको वीडियो पसंद आयोगी तो प्लीज लाइक कीज़ेगा पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक क्यार